हेलो फ्रेंड्स, देखिए आज हम ये प्यारा सा और इजी सा KNITTING PATTERN बनाएँगे। बहुत ही इजी डिज़ाइन है, केवल छः सिलाई में ये डिज़ाइन बनता है, यानी कि सिक्स रो का ये रिपीट पैटर्न है। डिज़ाइन को बनाने के लिए फंदे हमने दो के मल्टीपल पे, टू के मल्टीपल पे रखने हैं, यानी कि दो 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 इवन नंबर पे हमने फंदे रखने हैं। ये देखिए इसका ब्यूटीफुल सा राइट साइड और ये है इसका बैक साइड। उल्टी तरफ से ये ऐसे दिखता है और फ्रंट साइड ये है। पूरी छः सिलाई में ये डिज़ाइन बनता है। जो छः सिलाई मैं आपको बना के बताऊंगी उन्हीं को ही रिपीट करते हुए जाना है। तो चलो फटाफट से इसे बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे देखिए मैंने बारह फंदे लिए हैं, दो दो के जोड़े पे मैंने यहाँ पे फंदे लिए हैं, दो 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 करके, ठीक है। इसी तरह से फंदे लेने हैं। पहली सिलाई बनाएंगे उल्टी तरफ से। बॉर्डर बनाने के बाद फर्स्ट रो रॉन्ग साइड, पहला फंदा एस स्टिच है, इसे स्लिप करेंगे। इसके बाद पूरे फंदे उल्टे उल्टे बनाएंगे। तो ये पहली सिलाई है और उल्टी तरफ से पूरा उल्टा उल्टा इसे बुनना है। इस तरह से पहली सिलाई को कंप्लीट करेंगे उल्टी तरफ से। दूसरी सिलाई बनाएंगे सीधी तरफ से, सेकंड रो राइट साइड, पहला फंदा स्टिच से सीधा उतारेंगे। इसके बाद पूरी सिलाई सीधी सीधी बनाएंगे। तो यहाँ पे दूसरी सिलाई पूरी हुई। तीसरी सिलाई बनाएंगे उल्टी तरफ से। पहला फंदा उल्टा उतारेंगे, पूरी सिलाई उल्टी उल्टी बनाएंगे। चौथी सिलाई सीधी तरफ से। इस सिलाई को भी हम बिल्कुल सीधा सीधा बनाएंगे। पहला फंदा सीधा उतारेंगे, इसके बाद सारे फंदे सीधे। तो चार सिलाई तो हमारी बिल्कुल प्लेन प्लेन आती हैं। पांचवी और छठी सिलाई पे हमने डिज़ाइन बनाना है। तो यहाँ पे चार सिलाई पूरी हुई। बॉर्डर बनाने के बाद हम चार सिलाई इस तरह से प्लेन प्लेन बनाएंगे, जो हमने यहाँ पे बनाया है बॉर्डर बनाने के बाद। अब ये डिज़ाइन आएगा पांचवी सिलाई पे, पांचवी और छठी सिलाई पे। अब इस सिलाई, इन दो सिलाइयों को आप ध्यान से देखिएगा। पहला फंदा उल्टा उतारेंगे, इसके बाद देखिए जितने भी फंदे हैं हमने डबल करके बनाने हैं। इस तरह से उल्टा और सिलाई पे दो बार धागा घुमा के ऐसे, ठीक है। बनाने उल्टे हैं फंदे और लेकिन डबल करके बनाने हैं। सारे फंदे उल्टे बनाएंगे, डबल करके बनाएंगे। डबल करके यानी कि सिलाई पे दो बार धागा घुमा के इस तरह से। तो ये डबल, इस तरह से हमने पूरे फंदे बनाने हैं।
जो एस स्टिच है इसे केवल हमने सिंगल बनाना है, सिंपल जैसे सादा उल्टा, जैसे यहाँ पे है इस साइड वैसे ही इस साइड, और बाकी के जितने भी फंदे हैं वो हमने डबल करके बनाने हैं, ठीक है। अब देखिए छठी सिलाई और डिज़ाइन की लास्ट रो, पहला फंदा उल्टा सीधा उतारेंगे। अब देखिए दो दो फंदों का ये डिज़ाइन है, दो फंदे हमने इस तरह से फोल्ड करे हुए हैं, अनफोल्ड करेंगे, वापस लेफ्ट नीडल में लेंगे, पहले फंदे के अंदर से सिलाई डालते हुए दूसरे फंदे को आगे लाएंगे इस तरह से। देखिए इस तरह से पहले फंदे के बीचों बीच से हमने पहले फंदे दूसरे फंदे को आगे लाना है। पहले इस फंदे को बुनेंगे, फिर इस फंदे को बुनेंगे ऐसे। फिर से देखिए दो फंदे खोलेंगे, वापस लेफ्ट नीडल में लेंगे, पहले फंदे के बीच से सिलाई डालते हुए दूसरे फंदे को आगे लाएंगे इस तरह से। अब इसे सिलाई पे रखेंगे और अब इन दोनों फंदों को पीछे की तरफ से सीधा बुनेंगे इस तरह से, ठीक है। तो पूरी सिलाई हमने इसी तरह से बनानी है। दो फंदे अनफोल्ड करेंगे, पहले फंदे के अंदर से सिलाई डालते हुए दूसरे फंदे को आगे लाएंगे और दोनों को सीधा बुनेंगे पीछे से इस तरह से, पीछे से सिलाई डालते हुए। फिर से बहुत ही इजी डिज़ाइन है, बिगनर्स भी इस डिज़ाइन को आराम से बना लेंगे। स्टिच को बनाएंगे सीधा। तो देखिए यहाँ पे छह सिलाई का ये डिज़ाइन हमारा बन गया है। इन्हीं सिक्स रो को हमने बार बार रिपीट करना है। फिर से हम पहली सिलाई जो हमने यहाँ पे लगाई है वो हम यहाँ पे लगाएंगे। पहली सिलाई से और छठी सिलाई तक हमने बार बार रिपीट करते हुए जाना है। तो देखिए जैसे जैसे इसे ज़्यादा बनाएंगे वैसे वैसे ये डिज़ाइन हमारा इस तरह से दिखाई देगा। आप ज़रूर बनाइए और मुझे कमेंट करके बताइएगा आपको डिज़ाइन कैसा लगा। पसंद आया हो तो like, share and subscribe. Thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।